Hello dear students, once again welcome back to our channel gyanlab NCERT. आज हम आपका टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं female reproductive system. I hope आपने जो हमारा प्रीवियस टॉपिक था मेल Reproductive system वाला वो पूरा पार्ट कवर कर लिया होगा। मेल Reproductive system को हमने काफ़ी ज़्यादा डिटेल में पढ़ा था कि मेल Reproductive system कितने पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, रिप्रोडक्शन में कितने इवेंट्स होते हैं। तो जैसे कि हमने मेल Reproductive system के वक्त पढ़ा था, रिप्रोडक्ट, रिप्रोडक्शन के बहुत सारे इवेंट्स होते हैं जो कि मेल Reproductive system और female Reproductive system दोनों में इक्वल होते हैं। जैसे कि मेल में हमने पढ़ा था सबसे पहले प्री फर्टिलाइजेशन, तो प्री फर्टिलाइजेशन फीमेल में भी कॉमन है, यानी कि फीमेल्स में भी हमको गैमेटोजेनेसिस देखने को मिलता है। बस फर्क यह है कि फीमेल के गैमेटोजेनेसिस में यहाँ पर हमको ओवा का फॉर्मेशन देखने मिलता है। इनसेमिनेशन के केस में मेल का स्पर्म फीमेल के वजाइना में आता है, सो इनसेमिनेशन भी हो गया। फिर नेक्स्ट स्टेज आता है फर्टिलाइजेशन का, जहां पर आपके एग और आपके स्पर्म का, यानी कि आपके ओवा और आपके स्पर्म का फर्टिलाइजेशन होता है, जिसकी वजह से अपना डिप्लॉइड जाइगोट बनता है। और डिप्लॉइड जाइगोट बनने के बाद पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स में क्या होता है, इम्प्लांटेशन जो फीमेल की बॉडी में होता है। अब यहाँ पर मेल का रोल खत्म हो चुका है, यानी कि उसका फिजिकल रोल खत्म हो चुका है। अब यहाँ पर सिर्फ इमोशनल सपोर्ट बचता है मेल का। तो इम्प्लांटेशन फीमेल की बॉडी में होता है, जेस्टेशन फीमेल की बॉडी में होता है, यानी कि प्रेगनेंसी पीरियड, और पार्चुरेशन भी फीमेल की बॉडी में होता है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं female Reproductive system के बारे में। female Reproductive system के बारे में पढ़ने से पहले इंट्रोडक्शन देखते हैं कि female Reproductive system में कौन से कौन से पार्ट्स इन्वॉल्व होते हैं, कौन से कौन से ऑर्गन्स होते हैं। तो सबसे पहले female Reproductive system में आता है अ पेयर ऑफ ओवरीज। दो ओवरीज प्रेजेंट होती हैं हमारी female Reproductive system में और इसको हम बोलते हैं प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। ये जो ओवरीज होती है इनको हम क्या बोलते हैं बच्चों, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। इसको हम प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसी ऑर्गन में गैमेट बनता है। इसी ऑर्गन में क्या बनता है, हमारे फीमेल्स का गैमेट बनता है, that is ओवा। क्या बनता है इसमें, गैमेट बनता है, जिसको हम बोलते हैं ओवा। यस एवरीबडी, यहाँ तक क्लियर है सबको? Very good. अब देखो आगे हमको क्या बताया गया है, सबको दिखाई दे रहा है ना? डन। तो अब देखो आगे क्या बताया गया है, अ पेयर ऑफ ओविडक्ट में। Pair of oviduct are nothing but accessory ducts. Pair of oviduct, uterus और वजाइना। एक यूटरस होता है, एक वजाइना होता है और दो ओविडक्ट्स होते हैं। यानी कि ये देखो, ये अपना ओवरी है जो मेन सेक्स ऑर्गन है, क्योंकि इसके अंदर हमारे गैमेट्स बनेंगे। फिर ये हमारा ओविडक्ट है, see this is the oviduct, ये अपना ओविडक्ट है, ओके। ओविडक्ट के बाद अपना क्या आता है, यूटरस, तो ये अपना यूटरस वाला रीजन है और वजाइना। नेक्स्ट पार्ट क्या आता है, वजाइना, तो ये थर्ड रीजन। तो ये तीनों पार्ट्स मिलकर क्या बताते हैं, बनाते हैं female Reproductive system का एक्सेसरी डक्ट वाला पार्ट बनाते हैं। क्या बनाते हैं ये female Reproductive system का एक्सेसरी डक्ट। एक्सेसरी डक्ट मतलब क्या होता है, एक्सेसरी ऑर्गन, यानी कि जो मेन ऑर्गन को हेल्प करता है, सपोर्ट करता है प्रॉपर फंक्शन करने में। और फिर उसके बाद आते हैं female Reproductive system के एक्सटर्नल ऑर्गन्स, जैसे कि आपका vulva, pair of vestibular glands and mammary glands. Vulva क्या होता है वो हम डिटेल में पढ़ेंगे। ये देखो यहाँ पर हमारे फीमेल का जो एक्सटर्नल वेस्टिब्यूल होता है, तो ये वेस्टिब्यूल है जिसको हम वल्वा भी बोलते हैं। ये है हमारा वेस्टिबुलर ग्लैंड्स, और ये है हमारे फीमेल का मैमरी ग्लैंड। तो ये सारे आते हैं एक्सटर्नल जेनिटेलिया में। ये सारे किस में आते हैं? एक्सटर्नल जेनिटेलिया में। तो female reproductive system basically seven parts में डिवाइडेड है। A pair of ovaries main sex organ है, फिर a pair of oviduct, one uterus one vagina, ये अपना एक्सेसरी डक्ट है। और एक्सटर्नल जेनिटेलिया में ये तीनों चीज़ें आ जाती हैं, आपका vestibular gland, mammary gland and vulva. तो ये हमारे फीमेल के एक्सटर्नल जेनिटेलिया का पार्ट है। जेनाइटल ऑर्गन मतलब क्या होता है बेटा? जो कॉपुलेशन करने में हेल्प करता है। और सेक्स ऑर्गन क्या होता है? जो गैमेट फॉर्मेशन में हेल्प करता है, ठीक है। तो चलो थोड़ा सा चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखते हैं और फिर मैं आपको डिटेल में बताती हूँ female Reproductive system के बारे में। पहले ये diagrams देख लो सब लोग, ओके। ये diagrams देखो, यहाँ पर आपको दो ओवरीज दिखाई दे रही हैं जो हमारे सेक्स ऑर्गन्स हैं, ठीक है। दो ओवरीज प्रेजेंट है, एक लेफ्ट एक राइट, ओके। दो ओवरीज प्रेजेंट होती हैं, एक लेफ्ट बॉडी में एक राइट बॉडी में। हमारे पास दो ओविडक्ट्स होते हैं जो ओवरीज से गैमेट कैरी करते हैं। और फिर हमारे पास होता है एक सिंगल लार्ज यूटरस, यूटरस से ये गैमेट जाता है अपने फंड यहाँ पर, सॉरी ये अपना यूटरिन फंडस है और यूटरिन फंडस से अपना गैमेट जाता है यूटरिन बॉडी में। और फिर यहाँ पे आपका इम्प्लांटेशन होता है। ये अपना वजाइना है, वजाइना काफ़ी ज़्यादा एसिडिक होता है, अप्रॉक्सीमेटली टू टू थ्री पीएच होता है वजाइना का, जहाँ पर मैक्सिमम स्पर्म्स की डेथ हो जाती है। जो स्पर्म्स बच जाते हैं वो सर्वाइकल कैनाल में एंट्री लेते हैं, यानी कि ये है अपना सर्विक्स वाला रीजन और सर्विक्स वाले रीजन के ऊपर आता है सर्वाइकल कैनाल। सर्वाइकल कैनाल क्यों बोला जाता है इसको? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे स्पर्म्स का जो है कैपेसिटेशन होता है और वो स्पर्म्स आगे जाते हैं फर्टिलाइजेशन करने के लिए। कैपेसिटेशन बेसिकली सर्विक्स वाले रीजन और वजाइना के एंड से स्टार्ट हो जाता है, जो स्पर्म की स्पीड बढ़ाता है। एक एक करके हम सारे टॉपिक को पढ़ेंगे, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब स्पर्म्स वजाइना से एंट्री लेते हैं तो वजाइना से एंट्री लेकर वो उस सर्विक्स तक जाते हैं और सर्विक्स से जाने के बाद यहाँ पर जो हमारा गैमेट रहता है उस गैमेट तक जाके ये उसको फर्टिलाइजेशन करते हैं। जब ये फर्टिलाइजेशन करके जाइगोट बन जाता है तो जाइगोट आगे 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 इम्प्लांटेशन करके मूवमेंट करना स्टार्ट करता है और फिर यहाँ पर आपका जाइगोट आके इम्प्लांट हो जाता है। तो इस तरीके से female Reproductive system में बेसिक रिप्रोडक्शन के इवेंट्स देखे जाते हैं। Female Reproductive system कहाँ पर प्रेजेंट है? फीमेल के पेल्विक गर्डल में प्रेजेंट होता है। कहाँ पर प्रेजेंट होता है? Near the kidneys. Female के पेल्विक गर्डल में प्रेजेंट होता है नियर the kidneys. ये देखो, ये अपनी फीमेल का यूरिनरी ब्लैडर है। यूरिनरी ब्लैडर के डोर्सल साइड में हमको हमारा यूटरस देखने मिलता है। यूटरस को कॉमन लैंग्वेज में हम क्या बोलते हैं बेटा? वुम बोलते हैं, मदर की वुम, यानी कि माँ की कोख, जहां पर आपका बच्चा पलता है, ओके। और ओवरीज बॉडी के डोर्सल वॉल साइड में प्रेजेंट होते हैं और बॉडी के डोर्सल वॉल में ओवरीज को कनेक्ट करने के लिए हमारे पास ओवेरियन लिगामेंट प्रेजेंट होते हैं। ये ओवेरियन लिगामेंट क्या करते हैं? ये हमारी ओवरी को बॉडी के साइड साइड के एब्डोमिनल वॉल से कनेक्ट करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। ये देखो, यहाँ पर आपका वजाइना है। वजाइना के एकदम एंटीरियर व्यू में आपको क्लिटोरिस देखने को मिलता है, जो इरेक्टाइल टिश्यू से बना है, जो फीमेल को प्लेजर देने में हेल्प करता है। जैसे मेल के पास इरेक्टाइल टिश्यूज थे जो मेल के पीनस को इरेक्ट होने में हेल्प करता है ताकि कॉप्यूलेशन आसानी से हो सके, ठीक उसी तरीके से फीमेल का क्लिटोरिस भी इरेक्टाइल टिश्यू से बना है। फिर यहाँ पर आपका यूरेथ्रा प्रेजेंट है, यूरेथ्रा से आपका यूरिन ट्रांसफर होता है ब्लैडर, ये आप सॉरी हाँ ये आपका यूरिनरी ब्लैडर है जो यूरिन को स्टोर करता है, ओके।
और फिर आपके यूरि-, यूरेथ्रा के पीछे, यूरिन, यूरिनरी ब्लैडर के पीछे आपका सर्विक्स वाला रीजन है, जहाँ से आपके स्पर्म्स वजाइना से एंटर करते हुए आगे आगे जाएंगे और फीमेल के यूटरस के पास जाके एम्प्यूला रीजन में फर्टिलाइजेशन करेंगे। तो फीमेल का Reproductive system का अरेंजमेंट कुछ हमको इस तरीके से दिखाई देता है। मैंने ये पिक्चर यहाँ पर इसलिए रखी है ताकि आपको बेटर विजुअलाइजेशन हो, क्योंकि diagrams जब अच्छे से दिखाई देते हैं तो अंडरस्टैंडिंग की लेवल ही एक अलग हो जाती है। अब हम देखते हैं चैप्टर का इंट्रोडक्शन। तो देखो इंट्रोडक्शन में हमें क्या बताया है। The female reproductive system consist of a pair of ovaries along with a pair of oviduct. देखो हमारे female reproductive system में दो ओवरीज प्रेजेंट है, करेक्ट है? यस मैम, करेक्ट है। यहाँ पर देखो टोटल दो ओवरीज प्रेजेंट है, so it contains a pair of ovaries. Pair of ovaries के साथ क्या प्रेजेंट है? It also contains a pair of oviduct. तो ये देखो यहाँ पर अगर मैं ऐसे रफली आपको ड्रॉ करके बताऊं तो यहाँ से आपका ऐसा एक ओवरी निकलेगा, यहाँ से आपका एक दूसरा ओवरी निकलेगा। तो ये फर्स्ट ओवरी, ये सेकेंड ओवरी, और यहाँ पे आपके ओविडक्ट्स कनेक्टेड हैं। क्या कनेक्टेड है? ये आपके ओविडक्ट्स ऐसे कनेक्टेड हो रहे हैं, ठीक है। ये बीच में यूटरस से कनेक्टेड है। ओके, यस, तो ये है अपना फर्स्ट ओविडक्ट, ये है अपना सेकेंड ओविडक्ट, ठीक है। So these are two oviducts. Okay, then there is a presence of main uterus. ये अपना मेन यूटरस वाला रीजन है, ये अपना यूटरस है। देन सर्विक्स, देन वजाइना। ये यूटरस आगे जाके कॉन्ट्रैक्ट होके क्या बनाता है? सर्विक्स बनाता है, और सर्विक्स के नीचे क्या प्रेजेंट होता है? अपना वजाइना प्रेजेंट होता है, जहां से स्पर्म की एंट्री होती है, ठीक है। So this is the vaginal region. Okay, and it also contains external genitalia located in the pelvic region. और हमारे female Reproductive system में हमको एक्सटर्नल जेनिटेलिया भी देखने को मिलता है। एक्सटर्नल जेनिटेलिया कैसे दिखाई देता है? ये देखो, ये अपने फीमेल का एक्सटर्नल जेनिटेलिया का डायग्राम है। ये पूरा का पूरा एक्सटर्नल ऑर्गन है, ठीक है। Labia majora, labia minora, vestibule, vagina, anus, urethra की ओपनिंग जहाँ से यूरिन निकलता है, पीनस जहाँ एंटर करता है, वजाइना यहाँ से स्पर्म्स एंटर करते हैं, क्लिटोरिस की अरेंजमेंट। तो ये पूरा का पूरा आपका एक्सटर्नल जेनिटेलिया का पार्ट है। ओके, तो अब देखो आगे आपको क्या बताया गया है। These parts of the system along with a pair of mammary glands are integrated structurally. Okay, और इसके अलावा एक्सटर्नल जेनिटेलिया के अलावा मैमरी ग्लैंड्स भी female Reproductive system का पार्ट है। मैमरी ग्लैंड मतलब क्या होते हैं? फीमेल ब्रेस्ट, जहां से न्यू बॉर्न बेबी को फीड किया जाता है। These are the mammary glands of a female, जहां पर मिल्क का प्रोडक्शन एंड स्टोरेज होता है। ये मैमरी ग्लैंड्स और सारे ऑर्गन्स मिलकर क्या बनाते हैं? दे आर इंटीग्रेटेड। इंटीग्रेटेड यानी कि अरेंज्ड। ये पूरे के पूरे एक साथ अरेंज्ड है कुछ इस तरीके से, जिससे स्ट्रक्चरली एंड फंक्शनली हमारी फीमेल का ओव्यूलेशन, फर्टिलाइजेशन, प्रेगनेंसी, बर्थ और चाइल्ड केयर सब कुछ सपोर्ट हो सके, ठीक है। देखो ओवरी में आपका ओव्यूलेशन होगा, ओके, ओवरी से आपका ओव्यूलेशन होगा, एग रिलीज होगा, यूटरस में आपका फर्टिलाइजेशन होगा, यानी कि ओविडक्ट में आपका फर्टिलाइजेशन होगा।
फर्टिलाइजेशन होने के बाद जो एम्ब्रियो बनेगा वो आपके यूटरस में आके इम्प्लांट हो जाएगा और बर्थ के टाइम पे आपका जो बच्चा है वो सर्विक्स और वजाइना से बाहर निकलेगा और फिर बच्चे की देखभाल करने के लिए मैमरी ग्लैंड से उसको मिल्क फीड किया जाएगा। तो female Reproductive system के बॉडी में जितने भी ऑर्गन्स हैं वो सारे के सारे ऑर्गन्स यूज होते हैं रिप्रोडक्शन कंप्लीट करने के लिए। अब आगे देखो हमको क्या बताया गया है। Ovaries are the primary female sex organ. जो मैंने आपको यहाँ पर लिख के दिया था कि ओवरीज को हम क्या बोलते हैं, प्राइमरी फीमेल सेक्स ऑर्गन। क्यों बोला जाता है ओवरीज को प्राइमरी फीमेल सेक्स ऑर्गन? क्योंकि ओवरी में क्या बनते हैं, हमारे गैमेट बनते हैं। क्या बनते हैं, हमारे गैमेट बनते हैं, इसीलिए ओवरीज को प्राइमरी सेक्स ऑर्गन बोला जाता है। Okay, all right. That produce the female gamete ovum and several steroid hormones such as ovarian hormones. देखो ओवरीज में बेसिकली पांच टाइप के हार्मोन्स बनते हैं। ओवरी में कितने टाइप के हार्मोन बनते हैं, let me write it here for you. सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं ओवरीज के बारे में। तो ओवरीज को हम बोलते हैं प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। क्या बोलते हैं ओवरी को हम? Primary sex organ. क्यों बोला जाता है इसको प्राइमरी सेक्स ऑर्गन? क्योंकि इसमें क्या बनते हैं, हमारा गैमेट ओवम बनता है। क्या बनता है इसमें? हमारा गैमेट ओवम बनता है। और इसमें क्या बनते हैं, फीमेल के हार्मोन्स बनते हैं। कौन से हार्मोन्स बनते हैं? पांच डिफरेंट टाइप के हार्मोन्स बनते हैं। कौन कौन से वो हार्मोन्स है, let me name them for you. सबसे पहले आपका आता है ईस्ट्रोजन, फिर आता है प्रोजेस्टेरॉन, फिर आता है, एक एक करके हम सब लिखते हैं, oestrogen, progesterone, activin, inhibin and relaxin. ये सारे के सारे हार्मोन्स का कुछ ना कुछ फंक्शन है जो हम पूरे चैप्टर में पढ़ेंगे। ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन आपका ओव्यूलेशन डिसाइड करते हैं कि फीमेल का गैमेट कब बॉडी से बाहर जाएगा और प्रेगनेंसी के टाइम पे क्या-क्या चेंजेस होंगे। एक्टिविन, इनहिबिन और रिलैक्सिन हार्मोन ये बेसिकली आपके प्रेगनेंसी को कंट्रोल करता है, ठीक है। प्रेगनेंसी के टाइम पे कौन सी चीज़ें कौन सी एक्टिव होंगी, कौन से प्रोसेस को इनहिबिट करना है और कब हमारे फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक को रिलैक्स करना है, ये तीन हार्मोन्स प्रेगनेंसी के टाइम पे काम करते हैं, ठीक है। तो फीमेल हार्मोन्स, आपको ऐसा क्वेश्चन आ सकता है which female hormones are produced in ovaries, तो आपको ये पांच हार्मोन्स का नाम याद होना चाहिए, oestrogen, progesterone, activin, inhibin and relaxin, ठीक है। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं। The ovaries are located one on each side of the lower abdomen. तो अभी हमने diagrams देखा कि ओवरीज कहाँ पर लोकेटेड होती हैं। ये देखो बहुत ही ब्यूटीफुल सा diagram आपको यहाँ पर दिखाया गया है। आपके एब्डोमेन के नीचे, आपके स्टमक के नीचे एक लेफ्ट और एक राइट में आपकी ओवरी प्रेजेंट होती है। तो टोटल दो ओवरीज हमारे पास प्रेजेंट है। ये देखो, ये diagram देखो, आपके एब्डोमिनल रीजन के नीचे, ये आपका एब्डोमेन है, यहाँ पर देखो एब्डोमेन के नीचे हमारी दो ओवरीज प्रेजेंट होती हैं, एक लेफ्ट साइड में बॉडी के और एक राइट साइड में, ठीक है। ओके, तो two ovaries are present below the abdomen. Each ovary is about two to four centimetre in length. एक ओवरी कितनी होती है? अप्रोक्सीमेटली टू टू फोर सेंटीमीटर की। And it is connected to the pelvic wall and uterus by ligaments. और ये ओवरी हमारे पेल्विक वॉल और, और यूटेरस से कैसे कनेक्टेड होती है? लिगामेंट्स की मदद से कनेक्टेड होती है। देखो मैं आपको diagram बताती हूँ, यहाँ पे आपके लिगामेंट्स प्रेजेंट होते हैं। ये diagram एक्चुअली बेटर है। ये देखो, ये जो लिगामेंट है, ये देखो, ये जो लिगामेंट है इसको हम बोलते हैं ओवेरियन लिगामेंट। क्या बोलते हैं इसको हम? ओवेरियन लिगामेंट। ये ओवेरियन लिगामेंट क्या करता है, हमारे ओवरी को यूटरस से भी कनेक्ट करके रखता है और पेल्विक के वॉल से भी कनेक्ट करके रखता है। देखो यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग लिगामेंट्स प्रेजेंट है। एक और डायग्राम, हाँ ये देखो ओवेरियन लिगामेंट, ये क्या कर रहा है, ये हमारे ओवरी को यूटरस वॉल से कनेक्ट करके रख रहा है। और यहाँ से जो लिगामेंट होंगे ये हमारे ओवरी को पेल्विक वॉल यानी कि अपने कमर वाले रीजन से कनेक्ट करके रखेगा। ऐसा नहीं होता ना कि आपके बॉडी में ये ओवरी ऐसे ही खाली हवा में झूल रही है, ऐसा होता है क्या? ऐसा नहीं होता है। आपकी ओवरी हमारे पेल्विक वॉल से भी कनेक्टेड होती है यहाँ पे लिगामेंट्स की मदद से, और यूटरस से भी कनेक्टेड होती है ओवेरियन लिगामेंट की मदद से। तो लिगामेंट क्या करता है, एक ऑर्गन को दूसरे ऑर्गन से कनेक्टेड रखता है। Okay, all right, okay, each ovary is covered by a thin epithelium. अब हमको यहाँ पर क्या बोला गया है कि हमारा ये जो ओवरी है, ये ओवरी एक बहुत ही पतले से एपिथेलियम लेयर से कवर्ड होता है। It is covered by a thin epithelium, जो क्या करता है, हमारे ओवेरियन स्ट्रोमा को एनक्लोज करता है, यानी कि हमारे ओवरी का जो सेंटर वाला रीजन है, सब लोग ये डायग्राम देखो, हमारे ओवरी के ऊपर एक पतली सी एपिथेलियल लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं जर्मिनल एपिथेलियम। और ये जो एपिथेलियल लेयर है, एक्चुअली जर्मिनल एपिथेलियम नहीं, एक पतली सी फॉलिकुलर लेयर होती है जो हमारे ओवरी के ऊपर ऐसे प्रेजेंट होती है। और हमारी ओवरी का जो स्ट्रोमा है, यानी कि उसका जो सेंटर वाला रीजन है, देखो ये जो मेड्यूला है, मेड्यूला को ही हम स्ट्रोमा बोलते हैं। हमारी ओवरी का जो ये स्ट्रोमा वाला रीजन होता है, सेंटर वाला रीजन होता है, ये दो पार्ट में डिवाइडेड होता है, एक इनर मेड्यूला और एक आउटर कॉर्टेक्स। ओवरी का जो ये बाहर का बॉर्डर वाला रीजन है ना बच्चों, जो मैं रेड कलर से हाईलाइट कर रही हूँ, इसको हम बोलते हैं कॉर्टेक्स रीजन। और ओवरी का ये जो सेंटर वाला रीजन आपको दिखाई दे रहा है, जो मैं कलर कर रही हूँ, इसको हम बोलते हैं मेड्यूला रीजन, या इसको आप स्ट्रोमा बोल सकते हो। आप इसको ओवेरियन स्ट्रोमा बोल सकते हो, इनर मेड्यूला, या फिर आप इसको पेरीफे-, अ, ये स्ट्रोमा बोल सकते हो, ठीक है। तो the stroma is divided into two zones. एक आता है अपना पेरिफेरल कॉर्टेक्स। पेरिफेरल का मतलब क्या होता है, साइड साइड का। तो साइड साइड में जो रीजन प्रेजेंट है, ये देखो, ये जो कॉर्टेक्स वाला रीजन है ये आपके साइड साइड में प्रेजेंट है, अलग कलर से बताती हूँ। ये देखो, ये जो मैं आपको लाइट ब्लू कलर से बता रही हूँ, ये आपका कॉर्टेक्स वाला रीजन है, और सेंटर में, सेंटर में जो रेड कलर का रीजन है वो आपका मेड्यूला वाला पार्ट है, ठीक है। ओके, अब आगे देखो क्या बताया गया है। The oviducts, uterus and vagina constitute the female accessory duct. तो हमको क्या बोला गया है, ये जो हमारा ओविडक्ट है, ये देखो, ये हमारा फेलोपियन ट्यूब को ही हम ओविडक्ट बोलते हैं। तो ये ओविडक्ट, ठीक है, यूटरस, ये अपना यूटरस और ये अपना वजाइना, ये तीनों मिलके क्या बनाते हैं, फीमेल का एक्सेसरी ऑर्गन बनाते हैं। एक्सेसरी मतलब क्या होता है, जो फीमेल को प्रेग्नेंट होने में हेल्प करता है, एक सपोर्ट देता है। Each fallopian tube is about 10 to 12 centimetre long. हर एक फेलोपियन ट्यूब कितना बताया गया है, देखो ओविडक्ट को ही हम फेलोपियन ट्यूब बोलते हैं। तो एक फेलोपियन ट्यूब कितनी लंबी होती है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यह अप्रोक्सीमेटली 10 टू 12 सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, और ये आपके ओवरी से लेके आपके यूटरस तक कनेक्टेड होती है। ये देखो, ये फेलोपियन ट्यूब आप आपके ओवरी से लेकर आपके यूटरस तक कनेक्शन बना रही है। तो it extends from periphery of each ovary. Periphery मतलब क्या होता है, ये ओवरी का अपना जो बाउंड्री है इसको हम बोलते हैं पेरीफेरी। इसको हम क्या बोलते हैं बच्चा, पेरीफेरी। तो ये जो फेलोपियन ट्यूब है ये ओवरी के बाउंड्री से लेकर यूटरस तक कनेक्टेड है। So it is, it extends from periphery of each ovary to the uterus. Okay, the part closer to the ovary is the funnel shaped. अब आपको यहाँ पर एक ध्यान से क्या चीज दिखाई दे रही है कि फेलोपियन ट्यूब का जो पार्ट ओवरी से नजदीक है वो ऐसे फनल शेप का दिखाई दे रहा है। आपने देखा होगा पेट्रोल पंप वगैरह में ऐसे फनल रख के फिर उसमें से पेट्रोल या डीजल डाला जाता है टैंक में। अभी तो खैर पाइप्स आ गए हैं जिससे डायरेक्ट आप डीजल इंजेक्ट कर सकते हो, लेकिन पहले क्या होता था, ऐसे फनल शेप, अ, स्ट्रक्चर्स आते थे जो आपके केमिस्ट्री लैब में होते हैं ना, कोनिकल फ्लास्क के ऊपर आप फनल रखते हो फिर उसमें वाटर या कोई भी केमिकल पोर करते हो, तो ऐसे शेप का जो फनल हमको दिखाई देता है, ठीक है, हिंदी में इसको चुंगी वगैरह ऐसा कुछ बोलते हैं। तो ये आपको ओवरी के पास वाला रीजन भी ऐसा ही कुछ फनल शेप का, इन्वर्टेड फनल शेप का दिखाई दे रहा है, जिसको हम बोलते हैं इन्फंडिबुलम, जिसको हम मेडिकल टर्म्स में क्या बोलते हैं, इन्फंडिबुलम। क्या बोलते हैं इसको हम, इन्फंडिबुलम। इन्फंडिबुलम के स्ट्रक्चर में आपको क्या दिखाई दे रहा कि इन्फंडिबुलम का जो एक वाइड वाला पार्ट है जहां पर ज्यादा ब्रॉड एरिया है, the edges of the infundibulum possesses finger like projections. रुको मैं आपको एक बेटर डायग्राम दिखाती हूँ। यहाँ पर देखो, ये देखो, ये आपका फेलोपियन ट्यूब का स्ट्रक्चर है। ये आपका कौन सा स्ट्रक्चर है, ये आपका पूरा का पूरा फेलोपियन ट्यूब का स्ट्रक्चर है। तो फेलोपियन ट्यूब में से जो पार्ट अपने ओवरी के नजदीक है, ये अपना ओवरी है, तो फेलोपियन ट्यूब का जो पार्ट अपने ओवरी से नजदीक है उसको हम बोलते हैं इन्फंडिबुलम। और इन्फंडिबुलम के पास फिंगर लाइक प्रोजेक्शन प्रेजेंट है, ऐसे उंगलियां जैसे अपने प्रोजेक्शन प्रेजेंट है, इसको हम बोलते हैं फिम्ब्रिए। फिम्ब्रिए के पास क्या होता है, वैसे तो ये फिम्ब्रिएज अटैच्ड होती हैं, लेकिन कुछ कुछ फिम्ब्रिएज के बीच में ना होल्स होते हैं। कुछ कुछ फिम्ब्रिएज में क्या प्रेजेंट होते हैं, होल प्रेजेंट होते हैं, जिनको हम बोलते हैं ऑस्टियम, जिसको, जिस, जिनको हम क्या बोलते हैं, ऑस्टियम। होता क्या है, जब आपके ओवरी में गैमेट बनता है, ओवा बनता है, तो ये फिम्ब्रिए आपके इस गैमेट को अपने अंदर ले लेता है और इस तरीके से आपका जो फीमेल का गैमेट है ये यहाँ से यहाँ चला जाता है और फिर आपके फिम्ब्रिए के अंदर ऐसे सीलिया स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। हमारे इन्फंडिबुलम के अंदर पूरा फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट जो है वो सीलिएटेड एपिथेलियम से बना है। किससे बना है बच्चों, सीलिएटेड एपिथेलियम। सीलिएटेड एपिथेलियम जैसे अपने नोज में हेयर होते हैं ना, जो हिलते रहते हैं, जो डस्ट पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेते हैं, वैसे ही हमारे फीमेल का जो फेलोपियन ट्यूब है वो सीलिएटेड एपिथेलियम से बना है। ये सीलिएटेड एपिथेलियम क्या करेगा, ये इस ओवम को, ये जो ओवम यहाँ पर बन रहा है, ये इस ओवम को आगे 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 पुश करेगा। क्यों पुश करेगा ये इसको आगे आगे, ये यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, क्योंकि ओवम के पास खुद के हाथ पैर तो है नहीं। ओवम के पास ऐसे खुद के पैर हैं क्या कि वो टुपुक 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 चल के चल के एम्प्यूला के पास पहुंच जाए? ओवम के पास खुद के पैर नहीं है।
इसीलिए ओवम को हमको धक्का दे दे के आगे भेजना पड़ता है। तो ओवम को आगे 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 पुश करने के लिए ये सीलिएटेड एपिथेलियम यूज किए जाते हैं। और ओवम एम्प्यूला तक क्यों पहुंचना जरूरी है? क्योंकि जब आपका स्पर्म, जब आपका स्पर्म यूटरस से अंदर आएगा तो ये स्पर्म एम्प्यूला रीजन तक आता है, और एम्प्यूला रीजन तक अगर आपका एग प्रेजेंट है तभी आपका फर्टिलाइजेशन होगा और आपका जाइगोट होगा। समझ में आ रही है सबको बात? तो हमारा जो ओवम होता है वो नॉन मोटाइल होता है, उस ओवम को आगे पुश करने के लिए हम सीलिएटेड एपिथेलियम की मदद लेते हैं। ये ओवम जब एम्प्यूला वाले रीजन में पहुंचता है और उसी टाइम पे अगर आपका स्पर्म एम्प्यूला वाले रीजन में आ गया, जब आपका ओवम वायबल है, तो फर्टिलाइजेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। तो हम क्या पढ़ रहे हैं कि हमारे फीमेल का जो फेलोपियन ट्यूब होता है, ये हमारी फीमेल का फेलोपियन ट्यूब है। फेलोपियन ट्यूब में से जो पार्ट फीमेल के ओवरी के सबसे नजदीक है उसको हम बोलते हैं इन्फंडिबुलम। इन्फंडिबुलम के वाइड पार्ट में आपको फिम्ब्रिए जैसा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, और ये फिम्ब्रिए जैसा जो स्ट्रक्चर है इनके पास छोटे-छोटे होल्स होते हैं, ऑस्टियम, जिनकी मदद से हम गैमेट को अंदर खींच लेते हैं। ये जो ओवम यहाँ पर बना है इस ओवम को हम अंदर खींच लेते हैं। ये जो फिम्ब्रिए हैं, ये फिम्ब्रिए क्या करते हैं, ये इस गैमेट को अपनी तरफ अंदर की तरफ पुल कर लेते हैं। ओके, तो the edges of the infundibulum possess finger like projections called fimbriae which help in collection of ovum after ovulation. तो आपके ओवरी से जब ओवम रिलीज होगा, जब आपकी ओवरी से ओवम रिलीज होगा तो ये ओवम इस फिम्ब्रिए की मदद से अंदर चला जाएगा, ठीक है। Okay, the infundibulum leads to a wider part of the oviduct called ampulla. तो अब देखो हमको यहाँ पर क्या देखने को मिलता है, ये इन्फंडिबुलम आगे जाके किधर पे कनेक्ट होता है, एम्प्यूला पे कनेक्ट होता है। कहाँ कनेक्ट होता है, एम्प्यूला पे। आपको यहाँ पर ये पॉइंट नोट डाउन करना है। एम्प्यूला को हम क्या बोलते हैं, साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन। एम्प्यूला को हम क्या बोलते हैं, साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन, क्योंकि एम्प्यूला के पास ही आपका स्पर्म आकर हमारे ओवम को फर्टिलाइज करता है, ठीक है। The last part of the oviduct is isthmus. It has a narrow lumen and it joins to the uterus. और हमारा लास्ट पार्ट कौन सा है, इस्थमस। ये देखो लास्ट पार्ट कौन सा है, ये सबसे नैरो वाला पार्ट है, पतला सा पार्ट जो हमारे डायरेक्ट यूटेरस से कनेक्शन बना रहा है। तो अगर, अगर हम देखें तो हमारा फेलोपियन ट्यूब तीन पार्ट में डिवाइडेड है। पहला है इन्फंडिबुलम, दूसरा है एम्प्यूला और तीसरा है इस्थमस। यहाँ तक सबको क्लियर है? Yes everybody. चलो यहाँ पर हम लिख देते हैं, क्या लिखेंगे मैम यहाँ पर हम, कि हमारा जो फेलोपियन ट्यूब है, फेलोपियन ट्यूब तीन पार्ट में डिवाइडेड है। पहला है आपका इन्फंडिबुलम। इन्फंडिबुलम के पास क्या प्रेजेंट है, एक मिनट, इन्फंडिब्यूलम, इन्फंडिब्यूलम के पास क्या प्रेजेंट है, फिम्ब्रिए लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। ये फिम्ब्रिए क्या करता है, ये फिम, एक मिनट मैं स्पेलिंग गलत लिख रही हूँ, हाँ, ये फिम्ब्रिए क्या करता है, ये फिम्ब्रिए ओवा कलेक्ट करने में हेल्प करता है, ठीक है। ये फिम्ब्रिए क्या करता है, ओवा कलेक्ट करने में हेल्प करता है। फिर सेकंड पार्ट कौन सा है, एम्प्यूला। एम्प्यूला के पास फर्टिलाइजेशन होता है, इसीलिए एम्प्यूला को हम क्या बोलते हैं, साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन। देखो ये मैं आपको नोट्स बना के दे रही हूँ, आप कलरफुल मार्कर पेन्स यूज करके ऐसे अपने शॉर्ट नोट्स बना सकते हो। और फिर थर्ड अपना क्या आता है, एम्प्यूला के बाद अपना नेक्स्ट रीजन कौन सा आता है? इस्थमस। एम्प्यूला के बाद अपना नेक्स्ट रीजन कौन सा आता है? इस्थमस। इस्थमस की स्पेलिंग एक बार देख लो अच्छे से, गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। I S T H, I S T H M U S. So this is the third part. ये एक नैरो पार्ट है जो किससे कनेक्टेड हो रहा है? It is connected to uterus. ये किससे कनेक्ट हो रहा है? It is connecting to uterus. तो एक बार, एक बार जब आपका एम्प्यूला में फर्टिलाइजेशन हो गया, समझो ये ओवम है और ये स्पर्म है, जब ये फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो यहाँ पर जो आपका जाइगोट बनेगा, अब ये जाइगोट सीलिएटेड एपिथेलियम की मदद से आगे आगे मूव करेगा। यहाँ पे पूरे फेलोपियन ट्यूब में सीलिएटेड एपिथेलियम था, तो अब ये जाइगोट आगे आगे मूव करके यूटरस के अंदर जाएगा और यूटरस के अंदर अपना घर बसा लेगा, इम्प्लांटेशन हो जाएगा। यहाँ तक सबको समझ में आया? Okay. The uterus is single and it is also called womb. ये मैंने आपको पहले ही बोला था कि यूटरस को हम क्या बोलते हैं? वुम्ब। ये देखो, ये अपने यूटरस का स्ट्रक्चर है। Can you all see this? This is our uterus. ये अपना पूरा का पूरा यूटरस का स्ट्रक्चर है, इसको हम बोलते हैं womb. This is the body of uterus. Okay, all right. देखो अब इधर पे क्या बताया गया हमको। The shape of the uterus is like an inverted pear. ये यूटरस हमको किस तरीके से दिखाई देता है? जैसे पियर फ्रूट आपने खाया है, पियर फ्रूट बेसिकली ऐसा दिखता है, पर यूटरस इन्वर्टेड पियर शेप्ड है क्योंकि ये नीचे की तरफ आपका सर्विक्स और वजाइना प्रेजेंट है और ये आपका मेन बॉडी है यूटरस का। It is supported by ligaments attach to the pelvic wall. ये यूटरस कैसे सपोर्टेड किया गया है? साइड साइड से आपके ओवरीज से ओवेरियन लिगामेंट निकल रही है और इसके पीछे तरफ से डोर्सल तरफ से लिगामेंट्स निकल रहे हैं जो हमारे यूटरस को हमारे पेल्विक गर्डल से कनेक्ट करने में हेल्प करते हैं। ठीक है। The uterus opens into vagina through a narrow cervix. सब लोग ये डायग्राम देखो, हमारा ये जो यूटरस है, ये यूटरस कहाँ पर ओपन होता है? ये यूटरस सर्विक्स में ओपन होता है और सर्विक्स की ओपनिंग कहाँ पर खुलती है? वजाइना में खुलती है। So uterus is connected to vagina with the help of cervix, मतलब सर्विक्स एक बीच का रीजन है, it is an intermediate region. Okay, all right. अब आगे देखो क्या बताया गया है। The cavity of the cervix is also called as cervical canal. तो हम सर्विक्स के कैविटी को क्या बोलते हैं बेटा? ये देखो, ये जो बीच का कैविटी है इसको हम क्या बोलते हैं? Cervical canal. एक मिनट मैं मार्कर का कलर चेंज कर लूँ। हाँ, इस कैविटी को हम बोलते हैं सर्वाइकल कैनाल। आपके टेक्स्ट बुक के डायग्राम में भी ये बच्चा दिया गया है। लुक हियर, ये देखो सर्विक्स की जो कैविटी है इसको हम बोलते हैं सर्वाइकल कैनाल। ओके, अब आगे देखो क्या बताया गया है। Which along with vagina forms the birth canal. तो यहाँ पर अगर आपका सर्विक्स प्रेजेंट है, ये सर्विक्स का कैविटी है और यहाँ पर आपका वजाइना प्रेजेंट है, तो वजाइना और सर्वाइकल कैनाल मिलके क्या बनाते हैं? हमारा बर्थ कैनाल। क्योंकि जब बच्चा बाहर आता है, जब आपका फीटस बाहर आता है, तो वो सर्विक्स से होते हुए, ऐसे सर्विक्स से होते हुए ये बाहर की तरफ पुश किया जाता है वजाइना से। ठीक है। The wall of the uterus has three layers of tissue. Okay, अब देखो हमको यहाँ पर क्या बताया गया है। हमारा जो यूटरस का वॉल है वो तीन टिश्यू से बना है। Everybody look at this diagram. हमारा जो यूटरस है वो तीन टिश्यू से बना है, तीन टिश्यू की लेयर से बना है। पहला बाहर का लेयर होता है पेरीमेट्रियम। ये जो बाहर की लेयर है यहाँ पर जो लेबल नहीं की गई है दैट इज पेरीमेट्रियम, जो आउटर लेयर होती है। This is the first layer. Second layer होती है मायोमेट्रियम और सबसे अंदर की लेयर होती है एंडोमेट्रियम। एक एक करके तीनों का फंक्शन देखते हैं।
Okay, the external thin membranous tissue is called as perimetrium. Middle layer को बोलते हैं मायोमेट्रियम, जो स्मूथ मसल से बनी है। देखो एक्सटर्नल लेयर एकदम थिन मेम्ब्रेन से बनी है, उसको बोलते हैं पेरीमेट्रियम। पेरी का मतलब क्या होता है? आउटसाइड, बाहर की तरफ, पेरीफेरी में। मायोमेट्रियम मिडल मसल लेयर है एंड इनर ग्लैंडुलर लेयर जो है वो एंडोमेट्रियम से बनी है, जो हमारे यूटेरिन कैविटी के साइड साइड में प्रेजेंट है। यानी कि ये जो अंदर आपको रेड कलर की लेयर दिखाई दे रही है, can you see this red colour का layer, this is your endometrium. और ये जो पिंक कलर का लेयर आपको दिखाई दे रहा है, this is your myometrium. Basically perimetrium जो है ये सिर्फ आपको प्रोटेक्शन करने में हेल्प करती है, it is a very thin membrane. Myometrium आपको डिलीवरी के टाइम पे कॉन्ट्रैक्शन करने में हेल्प करती है, मतलब मायोमेट्रियम में बहुत ज़्यादा प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन्स प्रोड्यूस होते हैं जो चाइल्ड डिलीवरी के टाइम पे कॉन्ट्रैक्शन करने में हेल्प करती है ड्यूरिंग पार्चुरेशन। जब बच्चों को बाहर निकालना होता है, बच्चों को यानी बच्चे को जब बाहर निकालना होता है तो पार्चुरेशन के टाइम पे मायोमेट्रियम में सिग्नल प्रोड्यूस होते हैं, जिसके वजह से विगरस कॉन्ट्रैक्शन होता है। फीमेल का जो वुम्ब है वो कॉन्ट्रैक्ट होकर बच्चे को बाहर की तरफ पुश करता है। और एंडोमेट्रियम जो है ये हमारे यूटरस का न्यूट्रिटिव लेयर होता है। क्या होता है? ये हमारे यूटरस का न्यूट्रिटिव लेयर होता है। बच्चे को एंडोमेट्रियम से ही पूरा न्यूट्रिशन मिलता है, क्योंकि एंडोमेट्रियम के पास ढेर सारी ब्लड वेसल्स होती हैं और ब्लड वेसल के थ्रू उसको ढेर सारा न्यूट्रिएंट्स और ऑक्सीजन मिलता है। ठीक है, okay. The endometrium undergoes cyclical changes during menstrual cycle. और जब फीमेल को मेंस्ट्रुअल साइकिल आते हैं, यानी कि जब पीरियड्स आते हैं, तो उस टाइम पे भी एंडोमेट्रियम की लेयर ही थिक होती है, फिर थिन होती है। जब पीरियड्स आते हैं तो हमारे बॉडी का हेल्दी ब्लड बाहर नहीं आता है। ये एंडोमेट्रियम जो है ये बेसिकली प्रेगनेंसी के टाइम पे थिक हो जाती है ये लेयर, ताकि हमारे फीटस को न्यूट्रिशन मिल सके, जाइगोट को न्यूट्रिशन मिल सके। लेकिन अगर फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं है तो एंडोमेट्रियम की लेयर क्या रख के क्या करेंगे, तो ये एंडोमेट्रियम की लेयर धीरे धीरे करके बाहर आने लग जाती है। तो जब पीरियड्स आते हैं तब एक्चुअल में आपके एंडोमेट्रियम की लेयर बाहर आ रही है। क्योंकि कैसे होता है, समझो आपके घर में मेहमान आने वाले हैं तो आप उनके लिए खाना बना के रखते हो। वैसे ही समझो कि फीमेल की बॉडी में अगर जाइगोट बनेगा तो जाइगोट अपना मेहमान है। अगर जाइगोट बना तो उसको खाने के लिए न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ेगी और न्यूट्रिशन की लेयर एंडोमेट्रियम से मिलेगा। तो एंडोमेट्रियम पहले से ही खाना रेडी करके रखता है। मेहमान आने वाले हैं तो आप पहले से खाना बना के रखते हो। लेकिन अगर मेहमान ने आना कैंसिल कर दिया, समझो अगर फर्टिलाइजेशन ही नहीं हुआ, जाइगोट ही नहीं बना, तो आप वो खाना कितने दिन तक बचा के रखोगे? समझो अगर अब वो मेहमान अगले महीने आएंगे तो क्या आप वो खाना अगले महीने तक बचा के रखोगे? नहीं। तो अगले महीने जब मेहमान आएंगे तब आप फ्रेश खाना बनाओगे। तो ये जो खाना बचा हुआ है, जो पहले से एंडोमेट्रियम रेडी हो गया था, अब इसका हम क्या करेंगे? तो ये लेयर हम बॉडी के बाहर डिस्पोज ऑफ कर देते हैं। तो जब मेंस्ट्रुअल साइकिल आते हैं, यानी जब पीरियड्स आते हैं और मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग होती है, तो उस टाइम पे आपकी एक्चुअली एंडोमेट्रियम की लेयर बाहर जाती है, शेड ऑफ होती है, जो हम मेंस्ट्रुअल साइकिल में डिटेल में पढ़ेंगे। ओके, ऑल राइट। तो एंडोमेट्रियम की लेयर ऐसे बहुत सारे साइक्लिकल चेंजेस दिखाती है क्योंकि मेंस्ट्रुअल साइकिल एवरी मंथ आता है। While the myometrium exhibit strong contraction during delivery of the baby. तो यहाँ पे मैंने आपको शॉर्ट में फंक्शन लिख के दे दिया है, ये फंक्शन आप लिख के ले लो कि यूटरस की जो तीन लेयर्स होती है उनके क्या क्या फंक्शन है। पेरीमेट्रियम प्रोटेक्शन देता है, एंडोमेट्रियम न्यूट्रिशन देता है, न्यूट्रिटिव लेयर है, और मायोमेट्रियम कॉन्ट्रैक्शन करता है during the child delivery. Okay, ऑल राइट, अब आगे देखो क्या बताया गया है। The female external genitalia include mons pubis. तो अब हम फीमेल के एक्सटर्नल जेनिटेलिया की बात कर रहे हैं, यानी कि इस ऑर्गन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो फीमेल के एक्सटर्नल जेनिटेलिया में हमको कौन से कौन से ऑर्गन देखने को मिलते हैं, let us understand. All right, तो चलो अब हम पढ़ते हैं एक्सटर्नल जेनिटेलिया के बारे में। The female reproductive, the female external genitalia include mons pubis, labia majora, labia minora, hymen and clitoris. एक एक करके हम आपको सारे स्ट्रक्चर्स बताते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं मॉन्स प्यूबिस के बारे में। देखो, सॉरी, मॉन्स प्यूबिस के बारे में हमें क्या बताया गया है, it is a cushion of fatty tissue covered by skin and pubic hair. Mons pubis एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो टिश्यू से बना है and it is covered by skin. ये देखो सब लोग ये diagrams देखो, सबसे अपर लेयर जो होता है that upper layer is known as mons pubis. और ये रीजन यहाँ पर केराटिन प्रोटीन होती है, ये जो स्किन होती है ये केराटिनाइज्ड होती है, केराटिनाइज्ड, यस, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको हेयर देखने को मिलते हैं। मॉन्स प्यूबिस के अलावा आपको किसी भी रीजन में हेयर देखने को नहीं मिलेंगे। तो only mons pubis contains pubic hair. Okay, so this is the outer most region and its main function is protection. ठीक है, किसी भी आने वाले dirt particle, antigen, foreign particle को ये हेयर ट्रैप करने में हेल्प करते हैं। So this is the region of mons pubis. अब अपना नेक्स्ट पार्ट कौन सा आता है, the labia majora. The labia majora, labia मतलब क्या होता है बच्चा, लेबिया यानी कि lips like structure. Okay, तो the labia majora are fleshy folds of tissue which extend down from mons pubis and surround the vaginal opening. देखो मैं आपको diagrams में ही ये दोनों चीजें एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये है अपना लेबिया मेजोरा जो एक लिप के जैसा स्ट्रक्चर है, जैसे हमारे माउथ के लिप्स ऐसे होते हैं, ये वजाइना का लिप लाइक स्ट्रक्चर है। ये आउटर फोल्ड है, ये स्किन का आउटर थिक फोल्ड है जो स्किन, अ, हमारे वजाइना के, अ, इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करता है, यानी कि फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया है, जो सेंसिटिव रीजन है, उनको प्रोटेक्ट करने का काम लेबिया मेजोरा करता है। लेबिया मेजोरा के अंदर हमको और एक पतला स्किन का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है जिसको हम बोलते हैं लेबिया माइनोरा। ये लेबिया माइनोरा इनर वेस्टिब्यूल्स को प्रोटेक्ट करता है, यानी कि वजाइनल ओपनिंग, हाइमेन और यूरेथ्रल ओपनिंग को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। तो सबसे पहले आता है mons pubis which contains pubic hair, फिर आता है labia majora which are nothing but major skin folds, फिर आता है लेबिया माइनोरा जो इनर स्किन लाइक स्ट्रक्चर है जो हमारे वेस्टिब्यूल्स को प्रोटेक्ट करता है। Okay, the labia minora are paired folds of tissue under the labia majora. ये लेबिया माइनोरा कहाँ पर प्रेजेंट है? लेबिया मेजोरा के अंदर की तरफ। The opening of the vagina is often covered partially by a membrane called hymen. अब देखो हमको इधर पे क्या बोला गया है कि फीमेल का जो वजाइनल ओपनिंग होता है वो एक टिश्यू मेम्ब्रेन से कवर्ड होता है जिसको हम बोलते हैं हाइमेन। ये देखो एक पतला सा कार्टिलेजेनियस टिश्यू या पतला सा थिन मेम्ब्रेन होता है जिसको हम हाइमेन बोलते हैं। वजाइना का ओपनिंग या आपका वजाइनल रीजन है, ठीक है। यहाँ पर ये जो आपको वजाइनल ओपनिंग दिखाई दे रही है ना, इसके ऊपर एक पतला सा मेम्ब्रेन होता है जिसको हम बोलते हैं हाइमेन लेयर। ये हाइमेन बेसिकली पतले से टिश्यू से बना हुआ होता है। जब ये हाइमेन ब्रेक होता है तो हल्की सी ब्लीडिंग होती है because ये टिश्यू से बना है, टिश्यू कंटेन्स ब्लड वेसल्स। तो ये हाइमेन कब ब्रेक होता है? जब आप एक्सरसाइज।
एक्सेसिव विगरस एक्सरसाइज करते हो, फिजिकल एक्सरसाइज करते हो, साइकिलिंग करते हो, जिम्नास्टिक्स करते हो, बहुत सारे कंडीशन में टैम्पॉन्स इंसर्ट करने के टाइम पे, किसी भी टैम्पॉन्स यानी कि आपने देखा होगा पीरियड वाले एड्स में जो लड़कियाँ स्विमिंग वगैरह करती हैं वो पैड्स नहीं लगाती हैं, वो टैम्पॉन्स यूज करती हैं। ऐसे कॉटन का बॉल होता है और ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है। तो ये टैम्पॉन ऐड करने के टाइम पे, सेक्सुअल कॉप्यूलेशन के टाइम पे, जब फर्स्ट टाइम आप सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हो या विगरस साइकिलिंग करते हो या स्विमिंग करते हो या जिम्नास्टिक्स की एक्टिविटी करते हो, तो उसके वजह से भी ये हाइमन ब्रेक हो सकता है। तो hymen is the outer covering, okay, which is present on the vagina. So the opening of the hymen is covered by a membrane, uh, the opening of the vagina is covered by a membrane called hymen. The clitoris is a tiny, tiny finger-like structure which lies at the upper junction of two labia minora above the urethral opening. Clitoris कहाँ पर प्रेजेंट होता है बेटा? ये एक छोटे से फिंगर जैसा स्ट्रक्चर है, ये देखो यहाँ पर क्लिटोरिस जो है ये हमारे एक छोटे से फिंगर जैसा स्ट्रक्चर है जो लेबिया माइनोरा के ज्वाइनिंग से बनता है, यानी कि एंटीरियर व्यू। ये हमारे लेबिया मेजोरा के नीचे और लेबिया माइनोरा के ऊपर यहाँ पर प्रेजेंट होता है। ये क्लिटोरिस इरेक्टाइल टिश्यू से बना हुआ होता है जो फीमेल प्लेजर के लिए यूज किया जाता है, यानी कि जब फीमेल को प्लेजर मिलता है सेक्सुअल कॉपुलेशन के टाइम पे तो उस टाइम पे उनका क्लिटोरिस एक्टिवेटेड होता है। ओके, ऑल राइट, ओके, अब देखो इधर पे क्या बताया गया है, the hymen is often torn during the first coitus. ये हाइमन कब ब्रेक होता है? जब female first time sexual intercourse करती है। लेकिन कभी-कभी it can also be broken by a sudden fall, अचानक से गिरने के वजह से या झटका लगने के वजह से, यानी जॉल्ट। साइकिलिंग करते करते कभी-कभी चोट लग जाती है वजाइना में, ऐसे वो जो डंडा होता है, वो जो स्टिक होता है वो इंसर्ट हो सकता है, या किसी भी रीजन के वजह से अगर वजाइना में चोट लगी है तो हाइमन ब्रेक हो सकता है। It can also break because of insertion of vaginal tampon. जब हम टैम्पॉन्स इंसर्ट करते हैं या एक्टिव पार्टिसिपेशन करते हैं स्पोर्ट्स में, जैसे कि horse back riding, cycling etcetera. कुछ कुछ विमेन में हाइमन कभी-कभी सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के बाद भी ब्रेक नहीं होता है। ऐसा भी होता है कि कभी-कभी सेक्सुअल इंटरकोर्स कर लिया लेकिन वजाइनल ब्रेक नहीं हुआ, ब्लीडिंग नहीं हुई। In fact the presence और absence of hymen is not reliable indicator of virginity और सेक्सुअल अपीयरेंस। तो ऐसा जरूरी नहीं है। देखो इंडियन सोसाइटी में ऐसा बोला जाता है कि जिस फीमेल का फर्स्ट टाइम फर्स्ट नाइट यानी कि सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के बाद ब्लीडिंग नहीं हुआ, मतलब वो फीमेल वर्जिन नहीं है क्योंकि उसका हाइमन पहले से ब्रोकन है। बट आप लोगों को ये बात समझनी होगी कि हाइमन सिर्फ इंटरकोर्स के वजह से ब्रेक नहीं होता है। वजाइना के ऊपर जो ये टिश्यू प्रेजेंट है, जब पीनस अंदर इंसर्ट करेगा तो ये टिश्यू ब्रेक हो जाती है और ब्लीडिंग होती है। पर ये टिश्यू ब्रेक होने के बहुत सारे रीजन है। साइकिलिंग के वजह से ये ब्रेक हो सकता है, हॉर्स बैक राइडिंग के वजह से ब्रेक हो सकता है। इनफैक्ट जब आप बचपन में स्प्लिटिंग करते हो तो स्प्लिटिंग के वजह से भी ब्रेक हो जाता है। एक नॉर्मल टैम्पॉन जब हम ऐड करते हैं, जब हम एक छोटा सा टैम्पॉन भी इंसर्ट करते हैं, उसके वजह से भी हाइमन ब्रेक हो जाता है। तो it is not a reliable indicator, यानी कि हाइमन होना या ना होना उससे हम वर्जिनिटी डिसाइड नहीं कर सकते। ओके, ऑल राइट। और अब लास्ट में देखो हमको क्या बताया गया है, मैमरी ग्लैंड्स के बारे में बताया गया है। अब functional mammary gland is characteristic of all female mammals. जितने भी फीमेल मैमल्स हैं सबके पास मैमरी ग्लैंड्स होते ही होते हैं।
The mammary glands are paired structures. देखो मैमरी ग्लैंड्स को हम मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड्स भी बोलते हैं। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैमरी ग्लैंड्स को हम क्या बोलते हैं, एक minute, let me just write it for you. Mammary glands are also known as modified sweat glands. Mammary glands को हम क्या बोलते हैं, modified sweat glands. This is something which is not given in your text book, but you must know about it. Okay, so these are modified sweat glands जो प्रेगनेंसी के टाइम पे एनलार्ज हो जाते हैं। Okay, so mammary glands are modified sweat glands. The mammary glands are paired. दो मैमरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि दो ब्रेस्ट जैसे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं जिनको हम ब्रेस्ट बोलते हैं, that contain glandular tissue and variable amount of fat. तो हमारा ये जो मैमरी ग्लैंड होता है, यानी कि ये जो ब्रेस्ट होते हैं, इनके पास बहुत सारे अलग-अलग ग्लैंडुलर टिश्यू यानी कि ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं जो लैक्टिव, लैक्टो शुगर वगैरह रिलीज करेंगी। And it also contains a large amount of fat. इसीलिए मैमरी ग्लैंड ऐसे कुशी कुशी होता है, यानी कि सॉफ्ट सॉफ्ट होता है। The glandular tissue of each breast is divided into 15 to 20 mammary lobes. अब देखो इधर पे क्या बोला जा रहा है कि ये जो फीमेल का मैमरी ग्लैंड होता है, अच्छा यहाँ पर एक चीज मैं आपको बताना भूल गई, वेस्टिबुलर ग्लैंड। ये देखो फीमेल के वजाइना में आपको बार्थोलिन ग्लैंड्स, ऐसे वेस्टिबुलर ग्लैंड्स देखने को मिलते हैं जिसको हम बोलते हैं बार्थोलिन ग्लैंड। ये बार्थोलिन ग्लैंड वजाइना के बाहर प्रेजेंट है, बट इनका ट्यूब वजाइना के इंटरनल प्रेजेंट है। ये बार्थोलिन ग्लैंड मेल्स के कॉपर ग्लैंड जैसा ही होता है, मेल्स के कॉपर्स ग्लैंड जैसा ही होता है। मेल का कॉपर्स ग्लैंड कैसे आ, ये लुब्रिकेशन करने का काम करता है, यानी कि एसिडिटी कम करने में हेल्प करता है और स्मूथ मूवमेंट करने में हेल्प करता है। ठीक बार्थोलिन ग्लैंड का भी वही काम है। तो कभी-कभी नीट में ऐसा एक क्वेश्चन आता है, which gland is homologous to males Cowper's gland, Cowper's gland. तो आप क्या बोलोगे, Bartholin gland is homologous to males Cowper's gland. ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो हम फीमेल के मैमरी ग्लैंड के बारे में बात कर रहे हैं, तो फीमेल का जो मैमरी ग्लैंड है उनके पास ऐसे बहुत सारे लोब लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिसको हम बोलते हैं मैमरी लोब्स, जिनको हम क्या बोलते हैं, मैमरी लोब्स या मैमरी लोब्यूल्स। यहाँ पर देखो ये है आपके लोब्यूल वाले स्ट्रक्चर, ठीक है। Okay, so they a breast contain 15 to 20 mammary lobes which contains cluster of cells called alveoli. तो ये लोब्स के पास बहुत सारे सेल्स प्रेजेंट है जिनको हम बोलते हैं एल्वियोलाई। देखो ये अपना एक लोब है, ये अपना दूसरा लोब है, ये अपना तीसरा लोब है, और इनके अंदर आपको ये छोटे-छोटे सैक लाइक स्ट्रक्चर जो देखने को मिल रहे हैं इनको हम बोलते हैं मैमरी एल्वियोलस। ये इंटरनल सेल्स को हम क्या बोलते हैं बच्चा, मैमरी एल्वियोलस। ये इंटरनल सैक लाइक जो स्ट्रक्चर है, ये ऐसे छोटे-छोटे बलून लाइक स्ट्रक्चर है, इनको हम बोलते हैं mammary alveolus. The cells of alveoli secrete milk. तो ये एल्वियोलाई के सेल्स क्या करते हैं, ये मिल्क सेक्रीट करते हैं। और ये मिल्क का सेक्रीशन कब होता है, जब हमारे फीमेल के बॉडी में प्रोलैक्टिन हार्मोन बनता है, यानी कि लैक्टोट्रॉपिक रिलीजिंग हार्मोन LTH। और ये हार्मोन कब बनता है, जब फीमेल प्रेग्नेंट होती है। तो एक चीज याद रखो, बच्चों को ये मिसकंसेप्शन होता है कि पीरियड्स के बाद फीमेल के ब्रेस्ट से मिल्क निकलने लगता है, ऐसा नहीं है। जब फीमेल प्रेग्नेंट होती है तो फीमेल के बॉडी में प्रोलैक्टिन हार्मोन बनता है पिट्यूटरी ग्लैंड से, और फिर ये हार्मोन के वजह से फीमेल के जो सेल्स होते हैं, एल्वियोलाई सेल्स जो ब्रेस्ट में प्रेजेंट होते हैं, वो मिल्क सेक्रीट करना स्टार्ट करते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ प्रेगनेंसी के बाद, यानी कि जब बच्चा डिलीवर हो जाता है आफ्टर प्रेगनेंसी, यानी कि पार्चुरेशन के बाद फीमेल के ब्रेस्ट से मिल्क प्रोडक्शन स्टार्ट होता है।
कभी कभी प्रोलैक्टिन हार्मोन कम बनने की वजह से कुछ कुछ फीमेल्स में मिल्क प्रोड्यूस ही नहीं हो पाता है, सेक्रेट ही नहीं हो पाता है, तो कुछ कुछ फीमेल्स में मिल्क का डेफिशिएंसी हो जाता है, यानी वो अपने बच्चों को फिर बाहर का मिल्क पिलाते हैं। ओके, तो जो हमारे फीमेल के मैमरी लोब्स में एल्वियोलर सेल्स है वो क्या करते हैं, मिल्क सेक्रेट करते हैं जो स्टोर होता है एल्वियोलाई के लोब्स में। यानी कि ये देखो, ये जो अपने बलून लाइक, ये अपने लोब्यूल्स है, लोब्यूल्स के अंदर आपको एल्वियोलर सेल्स देखने को मिलेंगे। इन एल्वियोलाई के अंदर अपना मिल्क स्टोर होता है, फीमेल का मिल्क स्टोर होता है। The alveoli open into mammary tubules. अब देखो इधर पे डायग्राम में क्या बताया गया है, ये एल्वियोलाई आगे जाके ट्यूब्स से कनेक्ट हो जाती हैं। इन ट्यूब्स को हम बोलते हैं मैमरी ट्यूब्यूल्स। क्या बोलते हैं इन ट्यूब्स को हम? मैमरी ट्यूब्यूल्स। और ये ट्यूब्स ज्वाइन करके मैमरी डक्ट बनाती हैं। ये सारी की सारी ट्यूब्स ज्वाइन करके क्या बनाती हैं, मैमरी डक्ट बनाती हैं। इसको हम बोलते हैं मैमेलियन डक्ट या मैमरी डक्ट। देखो इधर आपके डायग्राम में भी दिया गया है। ये देखो, ये आपका मैमरी लोब है, मैमरी लोब के अंदर एल्वियोलाई है, एल्वियोलाई से मिल्क प्रोड्यूस हो रहा है और ये मिल्क कहाँ पर कनेक्ट करके बना रहा है, मैमरी डक्ट बना रहा है। ये मैमरी डक्ट आगे जाके लैक्टिफेरस डक्ट से कनेक्ट होती है, जहां पे आपके सारे मैमरी डक्ट आके इकट्ठा हो जाते हैं और फिर यहाँ से आपका मिल्क का इजेक्शन होता है। ओके, ऑल राइट, देखो आगे थ्योरी में क्या बताया गया है हमको, किधर गया, हाँ। So several mammary duct join to form a wider mammary ampulla which is connected to lactiferous duct. तो बहुत सारे ऐसे मैमरी डक्ट मिलकर, बहुत सारे मैमरी डक्ट मिलकर एम्प्यूला रीजन में आके एक कॉमन डक्ट बनाते हैं जिसको हम बोलते हैं लैक्टिफेरस डक्ट, जिसको हम क्या बोलते हैं, ये देखो ये आपका एम्प्यूला वाला रीजन है जहां पे आपके सारे के सारे, ये देखो ये अपना एम्प्यूला वाला रीजन है जहां पे आपके सारे मैमरी डक्ट्स एक साथ ज्वाइन हो गए हैं। तो ये आपका एम्प्यूला वाला रीजन है जहां पर आपका लैक्टिफेरस डक्ट बनता है। और ये लैक्टिफेरस डक्ट क्या करते हैं, अरे यार मैं बार बार इसी डायग्राम में आ रही हूँ, हाँ, ये लैक्टिफेरस डक्ट क्या करते हैं, several mammary gland join to form lactiferous duct. और ये लैक्टिफेरस डक्ट आगे जाके निपल रीजन में ओपन होता है जहां से आपका मिल्क इजेक्ट होता है। तो यहाँ से ये देखो ये लैक्टिफेरस डक्ट ओपन होगा आपके निपल में और यहाँ से मिल्क का इजैकुलेशन होता होगा। निपल के नीचे जो डार्क ब्राउन कलर का रीजन होता है उसको हम बोलते हैं एरियोला, उस रीजन को हम क्या बोलते हैं, एरियोला रीजन। और ये सारी चीजें आपको अच्छे से याद रखनी है। ये देखो हमारे ब्रेस्ट में फैटी टिश्यू जो प्रेजेंट होता है उसको हम बोलते हैं एडिपोज टिश्यू। और ये हमारे रिब केज के बोन्स हैं, ठीक है, पेक्टोरल मसल्स जो हमारे चेस्ट के वॉल से कनेक्टेड है। ये देखो ये हमारा रिब केज है। तो इस तरीके से अपना female Reproductive system होता है पूरा खत्म। आई होप आपको आज का सेशन समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है, if you have any doubt then feel free to ask your doubt in the comment section. Next class में हम गैमेटोजेनेसिस पढ़ेंगे, मेल गैमेटोजेनेसिस कैसे होता है, फीमेल गैमेटोजेनेसिस कैसे होता है, और फिर उसके बाद मैं पूरे हाफ चैप्टर के ऊपर मेंटी क्विज का सेशन लूंगी। गैमेटोजेनेसिस का सेशन आपको जल्दी मिलेगा। इस वीडियो को दो बार देखो, अपने खुद के नोट्स बनाओ, जैसे हमने यहाँ पर चार्ट बना के आपका नोट्स बनाने का ट्राई किया है। और वीडियो अच्छी लगे तो सेशन को लाइक कर देना, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं ज़्यादा से ज़्यादा फ्रीक्वेंसी में वीडियोस देने की कोशिश करूंगी। मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। मौसम बहुत तेज़ी से बदल रहा है, so take care of your health. Start preparing seriously for your NEET exam and for your boards, and all the best for your preparation. Take care of your health. See you soon. Stay tuned. Thank you for watching this video.